Hello everyone, very good morning to all of you, आज के दिन की शुरुवात करेंगे 15 मार्च 2023 के Current Affair के साथ, हर एक कुशन इंपोर्टेंट है, इसलिए पूरा वीडियो अंतिम तक ध्यान से देखिएगा, PDF आपको पता ही है, एक्जाम इंजन एप्लिकेशन से आप डेली के Current Affair PDF आंसर की के साथ डाउनलोड कर सकते हो, इसके अलावा मैं Telegram पर भी शेर कर देता हूँ, तो Telegram का ओफिशल लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे उपर दिया हुआ है, अब चलिए सिंगली जाता है, लेकिन लिखा जाता है सिंगला, S-I-N-H-A-L-A, तो जिन लोगों ने भी आंसर दिया है श्रिलंका, उन सभी का आंसर सही है, श्रिलंका की Official Language है सिंगली, इसके अलावा श्रिलंका का National Game है Volleyball, और इस टाइम पे यहां पे रास्टपती है, रेनिल विक्र सिंगापूर की सिंगापूर सिटी, और महमार की Capital है ने पिडे, अब आज के Current Affair शुरू करते हैं, पहली न्यूस है आज की, कि पहली बार ऐसा हुआ है कि एक साथ भारत में इतिहास रज दिया है, दो चीजों में आसकर जीत कर, तो एक तो डोक्यूमेंटरी शॉट है, जि इडिशन ऑफ ऑसकर एवर्ड हो रहा है, जिसमें आर-ार मुवी जो आई थी अभी, आर-ार-ार का, नाटू-नाटू सॉंग, इसको सम्मानित किया गया है, और साथ में डोक्यूमेंटी शॉट, The Elephant Whispers को भी सम्मानित किया गया है, अगला कुशन है, अभी हाली में एक तूफान आया है, जिसका नाम है Freddy, कौन से दो देशों को हिट किया है इस तूफान ने, तो यह दोनो अफ्रीकन कंट्री है, एक तो है मलावी और दूसरा है मोजाम्बिक, इन दोनो देशों में हैवी बिंड के साथ यह तूफान आया हुआ है, अगर आप अफ्रीका का यह मैप देखो तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा, इन दोनो देशों की कोस्टल लाइन है, और यह जो यल्लो वाले यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं, यह है मोजाम्बिक, और यह है आपका साथ में मलावी, और इसके साथ में जो लगा हुआ आपको आइलेंड मतलब एफरीका का सबसे बड़ा आइलेंड कंट्री कौन सा है, आइलेंड कंट्री का मतलब चारो तरफ पानी से गिरा हुआ, तो यह है मेडागासकर, अब अगर आप भारत से देखोगे, तो वर्ड मैप में आपको भारत इधर दिखाई देगा, तो साउथ वेस्ट की तर और अगर मलावी की बात करें, तो इसकी कैपिटल क्या है, क्वाचा, क्वाचा इसकी कैपिटल है, बाकी लेबनान की कैपिटल है, बेरूत, क्यूबा की कैपिटल हवाना, यूक्रेन की कैपिटल कीव, रेश्या की कैपिटल मॉस्को, इंडोनेश्या की जकार्ता पहले थी लेकिन अभी हाली में बोर्णियो आइलेंड इसकी capital बना दी गई है और सिंगापूर की capital सिंगापूर सिटी अगला कोशन है अभी हाली में पहली Supreme Audit Institution G20 की meeting किसके द्वारा address करी गई है मतलब इस बार आपको तो पताई है G20 के दिचता भारत कर रहा है जितनी भी इस बार G20 की 2030 की meeting होगी वो सब भारत में अलग-अलग शहरों में हो रही है लेकिन इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि G20 Groups में Supreme Audit Institution की meeting हुई है तो इसको lead किसके द्वारा किया गया तो इसको lead किया है भारत के Comptroller and Auditor Journal of India ग्रीश चन्द मुर्मू के द्वारा इसको lead किया है और अगर CAG की बात करें तो हमारे सम्विधान में Article 148 के तैत इनका प्राउधान है CAG की retirement age 65 साल होती है और इनका जो कारेकाल है ये 6 साल का 10-neur होता है अब सवाल ये उड़ता है कि इस meeting का main उद्देश ही क्या है देखें G20 nations आपस में अब ये pact sign करना चाहते हैं कि आने वाले time में हम judiciary के शेत्र में भी एक दूसरे का सयोग करें आज की rate में बहुत ही आम बात है आपको देखने को मिलता है कि कोई भी व्यक्ति एक देश में कोई भी fault करता है और defalter बनके किसी दूसरे कंट्री में जाके shift हो जाता है और उसके बाद उस कंट्री में हम legally तौर पर कुछ भी नहीं उसका कर पाते है example के तौर पर आप देख रहे हो नीरव मोदी का case हो गया या विजय मालिया का case हो गया इसके अलावा बहुत सारे ऐसे crime cases भी होते है तो इस case में क्या होता है कि दो देशों के बीच में judicial review और साथ में criminal pact भी sign होना चाहिए तब जाकर ऐसा हो पाएगा कि अगर हमारे जिससे कोई भी defalter दूसरे country में जाकर इश्रान लेता है तो उस country के जिम्मेदारी बनती है कि वो हमारे defalter को हमारी police को सौपे तो यह इसका में उत्यश्य है और आपको यह भी ध्यान रखना है अगले साल G20 की अद्यचता कौन करेगा ब्राजील करेगा ब्राजील अगला question है चौथा संस्क्रण Asian Koko Championship for Men's and Women's यह कौन से राज में इस बार आयजित किया जा रहा है तो इस बार इसको आसाम में आयजित किया जा रहा है कहां पर आसाम में और यह कब से कब तक आयजित किया जा रहा है तो 20 मार्च से इसकी शुरुवात होगी और 23 मार्च तक अगर आप से डिस्टिक पूछा जाए तो ध्यान रखेगा आसाम का डिस्टिक है बक्सा डिस्टिक जहां पर इसको आयजित किया जाएगा एक चीज़ और ध्यान रखेगा आसाम के बारे में पिछले साल तक आसाम में पांच नैशनल पार्क हुआ करते थे लेकिन अब टो काम में इस टाइम पर हिमानता विस्ट शर्मा की सरकार है और यहां पर गवर्नर है डॉक्टर जगदीश मुखी अच्छा गवर्नर के लिए आर्टिकल कितना है हमारे कॉंस्टिटूशन में क्या आप कमेंड बॉक्स में लिखकर बता सकते हो अगर पता है तो लिखकर बता बचाने के लिए या फिर एको सिस्टम को बचाने के लिए किसी भी छेतर में उत्करस्ट कारे किया हो तो ऐसे लोगों को स्टेट गवर्नर्मेंट जॉप्स में दस परसेंट का आरक्षन यह सरकार देगी तो यह है उत्तरा खंड में पुषकर धामी सरकार पुषकर धामी स अगला कुशन है भारत सरकार ने अभी हाली में फैसला लिया है कि भारत में कितने होटी कल्चर क्रॉप एक्सिलेंस सेंटर की स्थापना करी जाएगी भारत सरकार ने अभी हाली में फैसला लिया है कि टोटल तीन नय और होटी कल्चर क्रॉप एक्सिलेंस सेंटर की स्थापना करी जाएगी अब सवाल ये उड़ता है कि कहां कहां पर इस्थापना करी जाएगी तो ये तीन जगे कौन सी हैं एक तो हो गया उडिसा उडिसा में कहां पर तो ये है जजपुर डिस्टिक जजपुर डिस्टिक पहला दूसरा हो गया करनाटक करनाटक में कहाँ पर मैंगलॉर में स्थापना करी जाएगी और तीसरा जो राज्य हो गया यह है गोवा गोवा में साउथ गोवा के अंदर स्थापना करी जाएगी सवाल यह उड़ता है कि होटी कल्चर क्रॉप एक्सिलेंट सेंटर का काम क्या होगा देखें यह एक ऐसा प्रेमाइसे होता है जहां पर एक तरफ मतलब एक हिस्से में आप यह समझ लो कि फलों और सबजियों का उत्पादन किया जाता है उसके बाद एक इसका सेक्टर होता है जहां पर इनको फिल्टर किया जाता है मतलब सबजियों की साफ सफाई करी जाती है, उसके बाद फिर एक next जो segment होता है, उसमें इनकी international लेवल पर trading के लिए packing करी जाती है, और finally evaluate करके इनको निकाल दिया जाता है. Horticulture Crop Excellence Center का main उद्देश यह है, कि हमें A-grade quality के products पैदा करने हैं, चाहे वो फल हूँ या फिर सबजियां हूँ, साथ में इनकी खास बात यह है, कि ये इसराइलियन पद्दती पर आधारित होती है, जिसको drip irrigation system बोला जाता है, drip irrigation system का मतलब यह है, कि यहाँ पर फसल उगाने के अलग से पानी नहीं डाला जाता है, या फिर सिचाई में जैसे canal का use किया जाता है, वैसा कुछ नहीं होता है, इसमें इस तरीके से हर एक रो में pipe बिचाया जाता है पानी का, और इनमें छेद होते हैं बीच में, इन छिद्रों से पानी बून बून करके टिपकता रहता है, drip irrigation system की खास बात यह है, कि इसमें water consumption भी कम होता है, और फसल भी जादा अच्छी होती है, क्योंकि science में मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, कि पौधों को आप जितना पानी देते हो आम तोर पर, उसमें से केवल 1% ही वो use करते हैं, बाकी जितना भी होता है, वो सब evaporate होके हव में उड़ जाता है, इसराइल में इसकी शुरुवात इसलिए हुई थी, कि अगर आपको इसराइल की हिस्ट्री पता है, तो आपको पता होना चाहिए, कि इसराइल के पास ले देकर सिर्फ एक ही river है, मीठा पानी पीने के लिए, उनके पूरे देश को, even फलिस्टीन से उन सा ये डिस्टिक है, जिसको टॉप पोजीशन मिली है, तो यह है, रूद रपयाग, देखिए, यहाँ पर टॉप पोजीशन का मतलब यह नहीं है, कि बहुत अच्छी बात है, यह रिपोर्ट दरसल यह बता रही है, कि भारत में कौन से डिस्टिक है, टॉप के, जहाँ पर इस तरीके के सबसे जादा भू इसकलान आते हैं, तो यह है, उत्राखंड का रूद रपयाग नमबर वन पे, अगर टॉप फाइब देखें, तो नमबर वन पे उत्राखंड का रूद रपयाग है, नमबर तो पे, उत्राखंड का डिस्टिक टेहरी गडवाल है, इसे पर जम्मू कश्मीर का राजवरी है और पांचों नंबर पर केरल का पलक्कर डिस्टिक है। अगर बात करी जाए तो यह रिपोर्ट यह कहती है कि 1998 से लेकर साल 2025 के बीच में भारत में 80,000 से जादा लैंसलाइड आई हुएं, 80,000 प्लस। इसरो की स्थापना 1969 में विक्रम जी सारा भाई के द्वारा करी गई थी, इसका हेड़ पॉर्टर है बैंगलॉर और इस टाइम पे इसरो के चीफ कौन है, डॉक्टर एस सोमनात, सीनियर रॉकेट साइंटिस्ट। अगला कोशन है, भारत सरकार ने अभी हाली में mandatory कर दिया है, कि जितने भी सोने के आभूशन है, उनमें 6 डिजिट का HUID मार्क होना चाहिए, ये mandatory कर दिया है कौन सी डेट से, तो सरकार का इस पर फैसला आया है, कि आने वाले 1 अप्रेल 2023 से, मार्केट में जितनी भी जुलर को एक identification number देता है, या आप बोल सकते हो unique hall marking identification number देता है, दरसल जब आप जुलरी देखोगे, तो आपको इस तरीके के 3 mark दिखाई देंगे, एक ये वाला mark तो आपका जाना पहचाना है, ये आपका BIS logo होता है, जो की standard बताता है gold का, इसके बाद ये वाला जो mark है, ये आपको अगला question है, अभी हाली में एक program शुरू किया गया है, जिसका नाम है bagger free city, मतलब भिकारियों से मुक्त शहर, ये program कौन से शहर में चलाया गया है, तो इसको चलाया गया है नागपूर के अंदर, नागपूर की municipal corporation मतलब नगर निगम और पुलिस मिलकर इस program को चला रही है, उन सभी को सुना जाएगा, और city को baggers free बनाया जाएगा, डिरेक्टली अगर देखा जाए तो इसके लिए एक portal भी launch किया जा रहा है, इस portal के तहत, आप complain कर सकते हो, आपके घर के आसपास, या आप जिस भी commercial area में हो, वहाँ पर अगर आप समू देखते हो, विकारियों का, तो आप वहाँ पर उनके लिए अगर कुछ suspicious देखते हो, या अगर कुछ उन्हें जरूरत है, तो दोनों ही segment में आप feedback दे सकते हो, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ baggers की मदद की बात नहीं करी जा रही है, यहाँ पर security की भी बात करी जा रही है, जहाँ पर मदद की बात society के अंदर, तो ऐसे case में नागपुर पुलिस action में आ जाएगी, अगला question है, अभी हाली में 2023 के women's world boxing championship के लिए brand ambassador के रूप में किसको नामित किया गया है, तो दरसल इस बार दो लोग नामित किये गए हैं, एक तो MC Marycom करी गई है, MC Marycom, भारत ही नहीं, पुरे दुनिया में इन्होंने boxing sector में लोहा मनवाया है अपना, और MC Marycom अभी कुस टाइम पहले Puma की भी brand ambassador मनाई गई थी, तो MC Marycom और इनके साथ में फरान अक्तर, इन दोनों को brand ambassador नियुक्त किया गया है, Women's World Boxing Champion 2023 का, और इस बार जो ये boxing championship हो रही है, ये कब से शुरुआत हो रही है, इसके शुरुआत आज से ही हो रही है, मतलब 15 मार्स से, ये कब तक चलेगी, 26 मार्स तक चलेगी, तहाँ पर हो New Delhi, Geneva, Paris, ये वेना, पता है तो comment box में जल्दी से लिख कर बताएगे, exam engine पर ये batch start होने के लिए सिर्फ 24 गंटे बचे हुए है, 16 तारिक, कल से ये batch start हो रहा है, अब यहाँ पर 3 नहीं सिर्फ एक दिन बचा हुआ है, तो आप history और quality के लिए इस batch को join कर सकते हो, 2013 का कोई भी exam ह history quality का weightage आपको पताईए, even आप UPPCS का भी exam देने जा रहे हैं, तो आप इस batch में खुद को enroll कर सकते हो, और 16 मार्च को, कल मेरा birthday है, तो उस दिन मैं पहले भी आपको बदा चुका हूँ, बहुत बड़ा surprise आपके लिए लेकर आ रहा हूँ, इसके लिए YouTube पर जुणना मेरे बात मत भूलेगा, आज की बात यहीं तक रहेगी, thank you so much, have a nice day, take care, bye bye, आप करें मिंगल, मैं हूँ.